नमस्कार, मैं हूँ Sukriti Roy और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। हथेली पर कई तरह की रेखाएं, निशान और आकृतियां बनी होती हैं, जिसका संबंध व्यक्ति के भाग्य, धन और ऐशो आराम से है। ऐसे में आइए जानते हैं हथेली पर व्यक्ति के धनवान और सुख सुविधा संपन्न बनाने वाली कुछ रेखाओं के बारे में। अगर किसी व्यक्ति की हथेली में जहां बुध पर्वत या शनि पर्वत बना हुआ होता है, वहां पर कोई तराजू का निशान बनने पर व्यक्ति को कभी भी पैसों की कमी महसूस नहीं होती। वो व्यक्ति अपने जीवन में खूब तरक्की और पैसा कमाता है। ऐसे लोगों की सामाजिक प्रतिष्ठा बहुत अच्छी रहती है। हथेली पर शुक्र पर्वत का बहुत अधिक महत्व है। शुक्र पर्वत के अच्छा होने से व्यक्ति को सभी तरह की सुविधाएं और ऐशो आराम मिलती है। अगर शुक्र पर्वत से निकलकर कोई रेखा सीधे सूर्य पर्वत जा मिलती है तो वो बहुत शुभ और लकी मानी जाती है। ऐसे लोग राजयोग जैसा सुख प्राप्त करते हैं। जब किसी की हथेली पर मणि बंद से निकलकर कोई रेखा एकदम स्पष्ट और सीध में शनि पर्वत पर जाकर मिलती है, वो व्यक्ति बहुत भाग्यशाली और सफल होता है। ऐसे लोग धनवान बनते हैं। अगर मणिबंध, जिसे भाग्य रेखा भी कहते हैं, वहां से कोई रेखा निकलते हुए शनि पर्वत पर जाने के अलावा बुध पर्वत से जाकर मिले तो ये निशान बहुत ही भाग्यशाली लोगों की हथेलियों में होते हैं। ऐसे लोग सफल बिजनेसमैन बनते हैं और अच्छे व्यापारी के तौर पर समाज में अपनी प्रतिष्ठा भी बनाते हैं। फिलहाल इस Video में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।